हाय, मैं हूं तुषाबा और आप देख रहे फंडू कंटेंट। इस साल बॉलीवुड ने हमें कई बेहतरीन बढ़िया पिक्चरें दी हैं और वो पिक्चरों ने हमारे दिल में घर कर चुकी है। और तो और छोटे बजट की फिल्मों ने इस साल और भी ज्यादा अच्छा किया है। बॉलीवुड अब आगे बढ़ चुका है वो दौर से जब हमें बॉलीवुड से सिर्फ रोमांस और फैमिली ड्रामा जॉनर वाली पिक्चरें देखने मिलती थी। और इस साल बॉलीवुड ने हमें कई अच्छी फिल्में दी हैं, जैसे कि संजू और पद्मावत, जो ना ही रोमांस या फिर टिपिकल फैमिली ड्रामा पे बनी है, पर इन दोनों की ही कहानी बहुत ही ज्यादा हटके और बहुत ही ज्यादा सुंदर भी है। और फिर लो बजट की फिल्में जैसे कि राजी और पैडमैन ने बहुत ही ज्यादा अच्छा किया है इस साल बॉक्स ऑफिस पे। तो अब हम ये मान सकते हैं कि बॉलीवुड से वो दौर चला गया है जब बॉलीवुड की फिल्मों में अगर बॉलीवुड के बड़े कलाकार और बड़े दमदार डायलॉग होने के बाद ही एक पिक्चर हिट होती थी। अब ऑडियंसेस भी हर टाइप के पिक्चरें एक्सेप्ट कर रही हैं। जैसे जैसे जनरेशन आगे बढ़ रही है वैसे वैसे लोगों के दिमाग भी ज्यादा ब्रॉडर होते जा रहे हैं और अब लोगों को स्टोरी और कंटेंट वाइज पिक्चरें ज्यादा पसंद आती हैं, ना कि टिपिकल बॉलीवुड की ड्रामा फिल्में। पर ये सब होने के बावजूद भी इस साल कुछ ऐसी कहानियां छूट गई हमसे जो अच्छी होने के बावजूद भी इतनी कमर्शियली अच्छा नहीं कर पाई हैं। तो चलिए मैं आप लोगों को इस वीडियो में वो खूबसूरत पिक्चरों के बारे में बताती हूँ जो अंडररेटेड रह गई है। शुरुआत करते हैं फिल्म मुक्काबाज से। इस फिल्म को डायरेक्ट किया है अनुराग कश्यप ने और ये फिल्म बनी है स्पोर्ट्स ड्रामा जॉनर पे। ये पिक्चर की कहानी एक स्ट्रगलिंग बॉक्सर के ऊपर है जिसका किरदार निभाया है विनीत कुमार सिंह ने। इस पिक्चर में हमें दिखाई देगा एक स्ट्रगलिंग बॉक्सर की बहुत ही ज्यादा परेशानियां और वो किस तरह से ये सारी परेशानियों को उभर के एक बड़ा बॉक्सर बन जाता है। तो चलिए हम आगे बढ़ते हैं हमारी दूसरी पिक्चर की ओर। हमारी दूसरी पिक्चर का नाम है भावेश जोशी सुपर हीरो। हालांकि इस पिक्चर पे काफी मीम्स बन चुके हैं और इस पिक्चर का काफी मजाक उड़ाया गया है, पर मैं आपको ये बता दूं, एक बार अगर आप ये पिक्चर देखें तो आपको ये फिल्म बहुत ही ज्यादा पसंद भी आ सकती है। ये फिल्म की कहानी बसी है भावेश पे, जैसे कि इस टाइटल में भी हमें बताया है। इस फिल्म में भावेश का किरदार निभाया है हर्षवर्धन कपूर ने, जो कि एक सुपर हीरो है, पर ना ही वो उड़ सकते हैं और ना ही उनके पास कोई मैजिकल पावर्स है। भावेश एक आम इंसान ही है, पर वो अपने एक दोस्त जिनकी मौत एक्सीडेंट में हो गई थी उनकी आखिरी विश पूरी करना चाहते हैं। तो चलिए हम आगे बढ़ते हैं हमारी तीसरी पिक्चर की ओर, जिसका नाम है अक्टूबर। सुजीत सरकार की ये ब्यूटीफुल रोमांटिक पिक्चर एक बहुत ही प्यारी लव स्टोरी पे बनी है जिसमें कुछ अनकहे शब्द रह जाते हैं। इस फिल्म में आप वरुण धवन और बनीता संधू को देखेंगे। बनीता संधू की ये पहली पिक्चर है। वरुण धवन और बनीता संधू दोनों ने ही बहुत ही ज्यादा अच्छा काम किया है इस पिक्चर में और आप देख सकते हैं वरुण धवन को भी थोड़े हटके किरदार में। वरुण धवन ने भी कुछ नया ट्राई किया है इस पिक्चर को करके। इन दोनों ने अपने कैरेक्टर्स को इतनी अच्छी तरह से दर्शाया है कि आप लोगों को इन दोनों के कैरेक्टर्स से प्यार हो जाएगा। तो चलिए हम आगे बढ़ते हैं हमारी आखिरी पिक्चर की ओर, जिसका नाम है beyond the clouds. Majid Majid की ये फिल्म आपका दिल पूरी तरह से छू जाएगी। बियॉन्ड द क्लाउड्स फिल्म आपको मुंबई की एक अलग ही छाया दर्शाएगी जो आपने कभी देखी नहीं होगी, पर फिर भी आप इस फिल्म को छू सकते हैं। ये फिल्म आपको इंसान के इमोशंस इतनी अच्छी तरह से दर्शाएगी कि आप लोग इस फिल्म के हर एक पड़ाव को अपने आप से रिलेट कर पाएंगे। ये फिल्म का जॉनर है इंडियन ड्रामा और ना ही इस फिल्म को डायरेक्ट किया है माजिद माजिदी ने, पर साथ ही साथ इस फिल्म को लिखा भी उन्हीं ने है। इस फिल्म में मुख्य किरदार में आप देखेंगे ईशान खट्टर और मालविका मोहनन को। इस फिल्म में म्यूजिक दिया है the one and only A R Rahman ने और सिनेमेटोग्राफी करी है अनिल मेहता ने। और इस फिल्म को प्रोड्यूस किया है शरीन मंत्री केडिया और किशोर अरोरा ने। इस फिल्म की हटके स्टोरी लाइन की वजह से ये फिल्म हर जगह बहुत ही ज्यादा प्रशंसा की गई थी। तो इसी के साथ अंत होता है हमारी बॉलीवुड की अंडररेटेड फिल्म्स का, जिसे आप लोगों को जरूर देखना चाहिए। तो चलिए प्लान करते हैं, अब नेक्स्ट वीकेंड पे हम ये फिल्में जरूर देखेंगे। अब आप लोग हमें ये बताइए कि आप लोगों को ये पिक्चरें कैसी लगी और इसके अलावा कोई ऐसी फिल्में हैं जो हमें जरूर देखनी चाहिए। इसी के साथ मैं तुषाबा आप लोगों से अलविदा लेती हूँ। बॉलीवुड की ऐसी ही अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब करिए फंडू कंटेंट को और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करिए, कमेंट करिए और शेयर कीजिए।